खरगोन शहर से लगे ग्राम भाडली की महिलाएं शराप को लेकर परिशान हो रही है। ग्राम भाडली में शराप बिकरी की 3-4 दुकाने हैं जिससे महिलाओं को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। महिलाओं ने बताया कि विगर 2-3 साल से खुले आम अवे शराप बिक रही है। जिससे बच्चों में शराप की लत लग गई है। महिलाओं ने कहा कि रात के समय लोग शराप पी कर मारपीट भी करते हैं और शराप दुकान के मालिक दादागिरी करते हैं। मेंगाओं थाने में शिकायत करने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं की जाती है। घरगों से अजे तिवारी की रिपोर्ट चार दुकान है तो रात में भी बारा बज़े तक दुकान खली रखते हैं और हम बोलते हैं तो भाई तु यह खिली क्यों बोलती हमारा धंदा है। बेचेंगे, पुछ भी करेंगे, तुमारे एक दो घरसी क्या पनना है, तो हम बोलते हैं कि हमारे पडुस में मत रोखो, बहार रोखो, बड़े बड़े गाओ में दुकान लगाओ, यह वर हमारा रात में से ज्यादा हुई दारु पेता, उसको 24 गंटे दारु होना, रोट बेचेंगे, पुछ भी करेंगे, तुमारे पुछ भी करेंगे, फिर देवाल के साइट में हैं कि बच्चे अगरा भी शड़ा पीने लगाओ बच्चे अगरा भी शड़ा पीने लगे? पर जिक्रेट दारू उनको भी दारू लगने लग गई वर वो बीच में ठीलेते हैं आपटे कि रोज काम करते हैं तो सारे पीसे उदरी भर देते हैं और एक किला आता लाके खाते हां बहुत परचानी हो गई गई गर में कूछ बनाने के ने रहते हैं कब से संचालीत हो रही हैं यह तो हमारे हैं पहुन जत्ते पांचे सार के ज़्यादा हो गया भी दिन ज़्यादा ज़्यादा हो रही है भी कुछ को भी नहीं हो